अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmeen Sharif, welcome to Raheman Pathan YouTube channel. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लॉक के जो क्वेश्चन या क्लॉक के जो टॉपिक हम लोग कर रहे हैं उसके अंदर हम लोग आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को समझेंगे। क्या है ये? आईने की अक्कासी का वक्त, यानी आईने के अंदर या मिरर इमेज में वक्त किस तरह से नज़र आएगा और उसे जो भी सवाल पूछे जाएंगे उससे रिलेटेड उसको किस तरह से सॉल्व किया जाए, इससे रिलेटेड जितनी भी बातें हैं आईने से या मिरर इमेज से रिलेटेड, वो सारी बातें आज हम लोग आज की वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए क्या है हमारे टॉपिक का नाम आज है आईने की अक्कासी का वक्त, यानी आईने के अंदर अगर घड़ी को आईने के सामने रखा जाए तो जो असल वक्त होता है वो आईने में कितना दिखाई देगा, या अगर आईने का वक्त पूछा जाए कि आईने में अगर किसी घड़ी का जो वक्त है वो अगर जो भी दिखाई दे रहा है तो असल में वो वक्त कितना होगा। तो आईने की अक्कासी का वक्त, ये कंसेप्ट जो है इसको आज आ, आज की वीडियो में हम लोग समझेंगे। अब देखिए क्या है इसके अंदर कि कोई भी वक्त देकर अगर इसके आईने का अक्स पूछा जाए या आईने का अक्स देकर असल वक्त पूछा जाए तो दोनों ही सूरतों में दिए गए वक्त को तेईस घंटे साठ मिनट में से तफरीक किया जाता है और हासिल जवाब या हासिल शुदा वक्त ही हमारा जवाब होगा। यानी अगर आपको कोई सवाल दे दिया जाए और उसमें कहा जाए कि आईने में अगर इसका अक्स जो है इतना इतना दिखाई देता है तो उसका असल वक्त कितना होगा, या फिर अगर असल वक्त आपको दे दिया जाए और कहा जाए कि आईने में इसका अक्स कितना दिखाई देगा, तो ऐसे सवालात को किस तरह से हल करेंगे। तो जो भी आपको नंबर या जो भी वक्त दिया जाएगा उसको तेईस घंटे साठ मिनट में से क्या करना है, आपको तफरीक करना है, बस इतना ही। और जो भी हासिल शुदा जो भी वक्त होगा वो हमारा सही जवाब होगा। जैसे एक मिसाल देखते हैं हम लोग, आप ये घड़ी यहाँ पर दो आईने में अक्स और असल वक्त का यहाँ पर दो वॉचेस दिए गए हैं, आप इसके अंदर देख सकते हैं। ओके, अब मिसाल देखिए यहाँ पर क्या है कि अगर किसी घड़ी में तीन बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं, ये एक्चुअली यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर ये कितना है, ये है अगर किसी घड़ी में तीन बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं तो उसका आईने में अक्स क्या होगा। देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है कि अगर किसी घड़ी में तीन बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं तो उसका आईने में अक्स क्या नजर आएगा। तो देखिए अभी हमने क्या देखे कि जो भी वक्त दिया जाए और अगर घड़ी में उसका असल वक्त दिया जाए और आईने में अक्स पूछा जाए, या आईने में अक्स दिया जाए और असल वक्त पूछा जाए, दोनों ही सूरतों में हमें क्या करना है, उसको तेईस घंटे साठ मिनट में से दिया गया वक्त तफरीक करना है, यानी यहाँ तीन बजकर पंद्रह मिनट है तो यहाँ पर तीन आएगा और ये आ जाएगा यहाँ पर पंद्रह। तो साठ में से पंद्रह जाते हैं तो कितने बचते हैं, फोर्टी फाइव रिमेनिंग रहते हैं। और तेईस में से अगर ये जाते हैं तो कितने बचते हैं, तीन जाते हैं तो बीस बचते हैं। अब बीस बजकर पैंतालीस मिनट यहाँ पर वक्त बताए बता रहा है या हमारा जवाब आ रहा है। ओके, यहाँ पर इसका हल है दिया हुआ। क्या करना है हमको, तेईस में से तेईस घंटे साठ मिनट में से जो भी वक्त दिया जाएगा, जैसे तीन बजकर पंद्रह मिनट है तो उस तीन बज पंद्रह मिनट को हमें क्या करना है, तफरीक करना है। तो कितना हासिल हुआ हमें, बीस पैंतालीस। तो देखिए बीस यानी कितना होता है, तो बीस का मतलब अगर हम बारह के बाद अगर काउंट करते हैं तो बारह के बाद एक का मतलब होता है तेरह, दो का मतलब होता है चौदह। इस तरह से जो चौबीस घंटे की घड़ी होती है उसके हिसाब से हमको यहाँ पर देखना है। तो बीस का मतलब कितना होता है यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो बीस का मतलब होता है आठ। तो आठ बजकर पैंतालीस मिनट यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। और अगर आपको ये इस तरह से वक्त आए बीस बजकर पैंतालीस मिनट और अगर आपको ये मालूम करना है कि ये असल वक्त कितना होगा तो आपको सिंपली क्या करना है, जो भी जैसे बारह के बाद के नंबर अगर आते हैं तो उस नंबर में से आपको बारह जो, क्योंकि ट्वेल्व आवर्स का हमारा जो मेन जो घड़ी होती है वो ट्वेल्व आवर्स की होती है, बारह घंटे की होती है। तो बारह के बाद वाले नंबर अगर आपको हासिल जवाब में आते हैं, हासिल होते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि वो कितने बज रहे हैं, तो आपको सिंपली क्या करना है, उसमें से ट्वेल्व को माइनस कर देना है। ओके, यहाँ पर हम ट्वेल्व को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो ये जो फोर्टी फाइव है ये तो एज इट इज़ रहेगा और बीस में से बारह अगर जाते हैं तो कितने रिमेनिंग रहते हैं, आठ। तो यानी यहाँ पर आठ बजकर पैंतालीस मिनट देखिए इसका जवाब आता है। और अगर आपको पता है कि बारह के बाद तेरह मतलब एक होता है, चौदह मतलब दो होता है, पंद्रह मतलब तीन, सोलह मतलब चार, सत्रह मतलब पाँच, अठारह मतलब छः, उन्नीस मतलब सात और बीस का मतलब होता है आठ। अगर ये आपको पता है तो ठीक है, नहीं अगर आपको पता है तो सिंपली अगर बारह से ज़्यादा नंबर अगर आते हैं इस तरह से, अगर अक्स वाले सवालात या कोई और भी सवालात अगर घड़ी से रिलेटेड आप कर रहे हैं तो बारह से रिलेटेड अगर सॉरी बारह से बड़ा अगर वक्त आता है तो आपको उसका अगर रियल जो ट्वेल्व आवर्स की जो घड़ी होती है उस घड़ी के हिसाब से क्या वक्त होगा अगर आपको ये मालूम करना है तो जो भी वक्त आएगा उसमें से आपको क्या करना है, बारह को माइनस कर देना है। तो बारह को माइनस करने के बाद यहाँ पर कितना आ रहा है, आठ बजकर पैंतालीस मिनट। तो देखिए सवाल की तरफ हम लोग एक बार और जाते हैं। क्या था सवाल कि अगर किसी घड़ी में तीन बजकर, ओके यहाँ पर क्या है, ये तीन है एक्चुअली, अगर किसी घड़ी में तीन बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हो तो उसका आईने में अक्स क्या होगा। तो आईने में अक्स निकालने के लिए क्या करना है, हमको तेईस घंटे साठ मिनट में से दिया गया वक्त तफरीक करना है। अब ये जो हासिल हुआ हमको बीस बजकर पैंतालीस मिनट, तो बीस पैंतालीस ट्वेल्व आवर्स की क्लॉक में या बारह घंटे की घड़ी में कितना होता है, तो उसमें से हमको सिंपली क्या करना है, बारह को माइनस कर देना है। तो यहाँ पर यहाँ आ जाएगा आठ पैंतालीस। तो इसका जो सही जवाब है क्या होगा फिर, ये आठ पैंतालीस इसका सही जवाब होगा।
तो देखिए यहाँ पर दो इमेजेस दिए गए हैं, आप देख सकते हैं इसमें असल वक्त और आईने में अक्स किस तरह से नज़र आता है। जो असल वक्त दिया गया है उसका आईने में अक्स किस तरह से नज़र आएगा, यहाँ पर आप इमेजेस के अंदर अच्छे से देख सकते हैं। ओके, तो इमेजेस के अंदर आपको दिखाई देगा कि जो असल वक्त है तीन बजकर पंद्रह मिनट, तो आईने में वो किस तरह से दिखाई देगा। तो देखिए मिसाल तो हो गई। अभी हम लोग सवाल नंबर एक करते हैं यहाँ पर कि क्वेश्चन नंबर एक क्या है अपना, अगर घड़ी में छः बजकर पंद्रह मिनट वक्त हो रहा हो तो सामने रखे हुए आईने में क्या वक्त दिखाई देगा। अब मिरर इमेज यहाँ पर क्या होंगी इसकी, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो अभी हमने देखे कि बहुत ही आसान है, हमको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ क्या करना है, अगर घड़ी में जो वक्त असल वक्त अगर दिया गया और मिरर इमेज उसकी पूछी गई, यानी आईने में उसका क्या अक्स होगा या आईने में क्या वक्त दिखाई देगा ये पूछा जाए, या आईने में वक्त दिखा दिया जाए और ये पूछा जाए कि असल में कितना वक्त होगा, तो हमको क्या करना है, सिर्फ उसको तेईस घंटे साठ मिनट में से हमको उसको तफरीक कर देना है। ओके, तो तेईस घंटे साठ मिनट में से हमको दिया गया वक्त तफरीक करना है, यानी हमको तफरीक करना है यहाँ पर छः पंद्रह। तो देखिए साठ में से पंद्रह जाते तो कितने बचते हैं, फोर्टी फाइव रिमेनिंग रहते हैं, और तेईस में से अगर छः जाते हैं तो कितने रहते हैं, सात रिमेनिंग रहते, सात रहते हैं, सत्रह रहते हैं। तो सत्रह घंटे पैंतालीस मिनट यहाँ पर, यानी सत्रह बजकर पैंतालीस मिनट यहाँ पर इसका जवाब आ रहा है। अब सत्रह बजकर पैंतालीस मिनट क्या जवाब आया हमारा, देखिए हमने तेईस साठ में से हमने छः बजकर पंद्रह मिनट को तफरी किए तो हमको हासिल हुआ सत्रह बजकर पैंतालीस मिनट। अब ये सत्रह यानी कितने होते हैं, अगर आपको पता है कि सत्रह का मतलब होता है पाँच, यानी पाँच बजकर पैंतालीस मिनट, तो ठीक है। अगर आपको नहीं पता है तो इस सत्रह में से हमको क्या करना है, सिर्फ बारह को यहाँ पर आपको माइनस कर देना है। तो फोर्टी फाइव तो एज इट इज़ रहेगा क्योंकि उसमें से कुछ नहीं माइनस हो रहा है, और सत्रह में से जब बारह जाते हैं तो कितना हासिल होता है हमको, पाँच हासिल होता है। तो देखिए अगर ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से अगर आपका वक्त आ रहा है, यानी ट्वेल्व के ऊपर अगर आ रहा है, तो उस वक्त में से आपको ट्वेल्व को माइनस करना है, तो आपको जो बारह घंटे की घड़ी के हिसाब से क्या वक्त होगा वो पता चल जाएगा। या आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं कि बारह के बाद तेरह का मतलब एक, चौदह का मतलब दो, पंद्रह का मतलब तीन, सोलह का मतलब चार और सत्रह का मतलब पाँच। इस तरह से भी कर सकते हैं, या डायरेक्टली जो ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से जो नंबर आ रहे हैं हमारे, यानी बारह के ऊपर वाले अगर नंबर आ रहे हैं तो उसमें से बारह को माइनस करने के बाद भी सेम जवाब आता है। तो बारह में से सत्रह में से बारह गए तो कितने बचते हैं, पाँच। तो पाँच बजकर पैंतालीस मिनट जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि अगर एक घड़ी में चार बजकर पैंतालीस मिनट वक्त हो रहा है तो सामने रखे हुए आईने में क्या वक्त दिखाई देगा। सेम सवाल है, कुछ भी नहीं करना है आपको कि घड़ी में पूछा गया है कि घड़ी में जो असल वक्त है वो कितना है, चार बजकर पैंतालीस मिनट है। तो आईने में क्या वक्त होगा हमको ये मालूम करना है, यानी हमको यहाँ पर इसका क्या मालूम करना है, इसका हमको अक्स मालूम करना है। तो अक्स मालूम करना है या असल वक्त मालूम करना है, हम क्या करेंगे, तेईस के अंदर तेईस घंटे साठ मिनट में से, यानी तेईस बजकर साठ मिनट में से जो दिया गया वक्त है उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस करेंगे। ओके, तो देखिए सिक्सटी में से फोर्टी फाइव अगर जाता है तो कितना बचता है, पंद्रह। ये तो पंद्रह हो गया। तेईस में से अगर चार जाता है तो कितना बचता है, तेईस में से चार जाने के बाद यहाँ पर हासिल होता है उन्नीस। तो देखिए यहाँ पर कितना हासिल हुआ हमको, उन्नीस बजकर पंद्रह मिनट यहाँ पर हमको जवाब मिला। लेकिन ऑप्शन के अंदर उन्नीस बजकर पंद्रह मिनट देखिए कहीं भी है क्या, यहाँ पर आठ बजकर दस मिनट है, ऑप्शन नंबर बी में सात बजकर पंद्रह मिनट है, ऑप्शन नंबर सी के अंदर आठ बजकर पंद्रह मिनट है और ऑप्शन नंबर डी के अंदर नौ बजकर पंद्रह मिनट है। और हमारा जो जवाब आया वो कितना आया, हमारा जवाब न उन्नीस बजकर पंद्रह मिनट। तो उन्नीस बजकर पंद्रह मिनट ये है जो ट्वेंटी फोर आवर्स की जो चौबीस घंटे की घड़ी होती है उसके हिसाब से आया। अब हमको इसको ट्वेल्व आवर्स के हिसाब से अगर कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, जो उन्नीस है उसमें से हम बारह को क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस करेंगे। तो ये पंद्रह तो एज इट इज़ रहेगा, ओके, यानी उन्नीस पंद्रह में से हमको ओनली क्या करना है, बारह को यहाँ पर माइनस करना है। तो कितना जवाब आएगा, पंद्रह में से माइनस करने के लिए यहाँ कुछ नहीं है तो पंद्रह एज इट इज़ रहेगा। उन्नीस में से जब बारह जाते हैं तो उन्नीस में से बारह जाने के बाद कितने बचते हैं, सात, यानी सात बजकर पंद्रह मिनट जो है इसका सही जवाब होगा। तो देखिए यहाँ पर गिवन है इसका सात बजकर पंद्रह मिनट जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि अगर आईने में देखा जाए तो एक घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट वक्त दिखाई देता है तो असल वक्त क्या होगा, यानी आईने के अंदर यहाँ पर अभी हमको क्या दिया गया है, अक्स दिया गया है। क्या दिया गया है, घड़ी का अक्स दिया गया है कि अगर आईने में देखा जाए तो एक घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट वक्त दिखाई देता है तो असल वक्त क्या होगा। तो असल वक्त निकालना हो या अक्स निकालना हो, हमको एक ही ज़ाब्ते का इस्तेमाल, एक ही फॉर्मूले का या एक ही लॉजिक का इस्तेमाल करना है। क्या है वो तरीका कि तेईस बजकर साठ मिनट में से हमको दिया गया वक्त जो है उसको क्या करना है, माइनस कर देना है। तो कितना दिया गया है वक्त, तीन बजकर चालीस मिनट आईने के अंदर दिखाई देते हैं। तो असल वक्त क्या होगा ये मालूम करना है। तो तीन बजकर चालीस मिनट को हम तेईस बजकर साठ मिनट में से क्या करेंगे, तफरीक करेंगे। तो देखिए साठ में से चालीस अगर जाता है तो कितना बचता है यहाँ पर ट्वेंटी, ये ट्वेंटी हो गया। अब तेईस में से तीन जाता है तो यहाँ पर भी ट्वेंटी, तो देखिए ट्वेंटी बजकर ट्वेंटी मिनट क्या हासिल हुआ हमको, ट्वेंटी बजकर ट्वेंटी मिनट यहाँ पर जवाब हासिल हुआ। अब देखिए ट्वेंटी देखेंगे तो हम ये ट्वेंटी फोर आवर्स की घड़ी के हिसाब से हमको हासिल हो रहा है जो वक्त है, कितना वक्त हासिल हुआ ट्वेंटी और ट्वेंटी मिनट। तो अब इसमें से हमको असल वक्त अगर मालूम करना है, यानी बारह घंटे की घड़ी के हिसाब से हमको वक्त मालूम करना है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से बारह को माइनस कर देंगे। ओके, तो ये बीस में से माइनस करने के लिए यहाँ पर कुछ नहीं है तो ये एज इट इज़ रहेगा। उसके बाद बीस में से अगर बारह जाते हैं तो कितने बचते हैं, आठ बचते हैं। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या होगा, आठ बजकर बीस मिनट। या आपको अगर पता है तो आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं कि तेरह का मतलब एक, यानी बारह घंटे की घड़ी के बाद अगर हम देखें बारह के बाद तेरह, तो तेरह यानी क्या हो जाता है एक, चौदह यानी कितना होता है दो, पंद्रह यानी कितना होता है तीन, सोलह यानी कितना चार बजकर, सत्रह यानी कितना पाँच बजे, अठारह यानी कितना छः बजे। ओके, उसी तरह से अगर हम देखें उन्नीस यानी कितना सात, बीस यानी कितना आठ, और इक्कीस यानी कितना नौ, बाईस यानी दस, तेईस यानी ग्यारह, और चौबीस का मतलब होता है बारह। तो इस तरह से ट्वेंटी फोर आवर्स की क्लॉक और जो हमारी ट्वेल्व आवर्स की क्लॉक है, उन दोनों के हिसाब से आपको वक्त मालूम होना चाहिए कि किस तरह से काउंट किया जाता है। ओके, तो क्या सवाल था कि अगर आईने में देखा जाए तो एक घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट वक्त दिखाई देता है, यानी यहाँ पर ये जो अक्स है कितना अक्स दिखाई दे रहा है उसका तीन बजकर चालीस मिनट। तो असल वक्त जो हमने निकाले वो हमको हासिल हुआ था बीस बजकर बीस मिनट। अब ये ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से हासिल हुआ तो हम क्या करेंगे, फिर बीस में से बारह को माइनस करेंगे, कितने बच रहे हैं यहाँ आठ, तो आठ बजकर बीस मिनट जो है इसका सही जवाब होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आठ बजकर बीस मिनट इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि अगर एक घड़ी आईने में पौने तीन बजे का वक्त बता रही है तो उस घड़ी में असल वक्त क्या होगा, यानी अगर एक घड़ी आईने में पौने तीन बजे का वक्त बता रही तो उस घड़ी में असल वक्त क्या होगा, यानी यहाँ पर भी क्या दिया गया है, अक्स दिया गया है और असल क्या पूछा है, यहाँ पर असल वक्त हमको पूछा गया है, यानी अक्स देकर यहाँ पर असल वक्त पूछा गया है। तो इसके लिए भी सेम ज़ाब्ते का इस्तेमाल करना है। क्या है, पहले तो हमको ये देखना है कि पौने तीन का मतलब कितना होता है। ओके, तो पौने तीन का मतलब यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो बजकर पैंतालीस मिनट। ओके, पौने तीन का मतलब कितना होगा, दो बजकर पैंतालीस मिनट। तो यानी अब हमको यहाँ पर क्या करना है, तेईस बजकर साठ मिनट में से दो बजकर पैंतालीस मिनट हमको तफरीक करने हैं। तो तेईस बजकर साठ मिनट, ये तेईस है, उसमें से हमको कितना माइनस करना है, दो पैंतालीस हमको माइनस करने हैं। ओके, तो साठ में से पैंतालीस जाते हैं कितने, पंद्रह बचते हैं। तेईस में से दो जाते हैं तो कितने बचते हैं, इक्कीस बचते हैं। अब मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में ही बता चुकी हूँ कि इक्कीस का मतलब कितना होता है, इक्कीस का मतलब होता है नौ। तो नौ बजकर पंद्रह मिनट जो है इसका सही जवाब आ रहा है। और अगर इस तरह से नहीं, आप डायरेक्टली नहीं कर सकते तो आपको क्या करना है, जो भी बारह के ऊपर का टाइम अगर आता है तो उसमें से आपको ट्वेल्व आवर्स की क्लॉक में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, उसमें से ट्वेल्व को माइनस कर देना है। तो ये पंद्रह एज इट इज़ रहेगा, इक्कीस में से बारह अगर तफरीक करते हैं, माइनस करते हैं तो कितना हासिल होता है, नौ। तो नौ बजकर पंद्रह मिनट जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा। सेम सवाल है, देखिए ये भी कि क्या है सवाल, देखिए एक घड़ी में अगर एक घड़ी का आईने में अक्स दिखाई दे रहा है जिसमें नौ बजकर पच्चीस मिनट दिखाई दे रहे हैं, यानी एक घड़ी है उसका अक्स हमको आईने में दिखाई दे रहा है जिसमें नौ बजकर पच्चीस मिनट हमको आईने में दिखाई दे रहे हैं, तो उसमें असल वक्त क्या होगा। अब यहाँ पर भी क्या दिया गया है, यहाँ पर भी अक्स दिया गया है और क्या पूछा गया है, असल वक्त हमको यहाँ पर पूछा गया है। तो चाहे असल वक्त पूछा जाए चाहे मिरर का पूछा जाए, यानी आईने में अक्स पूछा जाए, दोनों के लिए एक ही चीज़ करना है। हमको क्या करना है, तेईस बजकर साठ मिनट में से जो भी वक्त दिया जाएगा उसको तफरीक करना है। तो यहाँ हमको क्या करना है, इसमें से तेईस बजकर साठ मिनट में से हमको नौ बजकर जो पच्चीस मिनट है उसको क्या करना है, तफरीक करना है। ओके, तो नौ बजकर पच्चीस मिनट को मैं क्या करूँगी, यहाँ पर तफरीक करूँगी। तो साठ में से अगर पच्चीस जाता है तो कितना हासिल होता है हमको, साठ में से पच्चीस अगर जाता है तो हमको यहाँ पर हासिल होगा थर्टी फाइव। ओके, और उसके बाद तेईस में से नौ अगर जाता है तो कितना हासिल होता है, चौदह। यानी यहाँ पर जो हासिल हो रहा है वो क्या है, चौदह बजकर पैंतीस मिनट। एक बार फिर से बता देती हूँ हमको क्या करना है, तेईस बजकर साठ मिनट में से हमको तफरीक करना है दिया गया वक्त जो कि कितना है, नौ बजकर पच्चीस मिनट है। ओके, अब ये साठ में से पच्चीस अगर हम तफरीक करते हैं तो कितना हासिल होता है, थर्टी फाइव।
और तेईस में से नौ अगर माइनस करते हैं तो कितना हासिल होता है? फोर्टीन हासिल होता है। तो यानी चौदह बजकर पैंतीस मिनट, ओके। तो अब चौदह बजकर पैंतीस मिनट आप आसानी से बता सकते हैं कि बारह के बाद तेरह मतलब कितना? एक, चौदह मतलब कितना? दो। तो यहाँ पर चौदह बजकर पैंतीस मिनट का मतलब क्या हो गया? फिर दो बजकर पैंतीस मिनट। आप ऐसे डायरेक्टली भी कर सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं, जो हमको वक्त हासिल हुआ चौदह बजकर पैंतीस मिनट, अब इसको हमको बारह घंटे की घड़ी में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, इसमें से बारह को माइनस कर देंगे। तो बारह को जब इसमें से माइनस करेंगे तो ये थर्टी फाइव एज इट इज़ रहेगा। चौदह में से बारह जाएंगे तो कितना बचेगा? दो, यानी दो बजकर पैंतीस मिनट जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा। तो दोनों भी तरीके से आप कर सकते हैं, यानी अगर आपका जो हासिल जवाब है वो ट्वेंटी फोर आवर्स की जो क्लॉक होती है, चौबीस घंटे की जो घड़ी होती है, यानी बारह के बाद वाले नंबर अगर आपको वक्त में हासिल हो रहे हैं तो उसको आप डायरेक्टली भी काउंट कर सकते हैं, या तो फिर आप क्या करेंगे, जो भी हासिल आता है वक्त आपको बारह से ज़्यादा तो उसमें से क्या करेंगे आप बारह माइनस कर देंगे। तो इस तरह से दो बजकर पैंतीस मिनट जो है इसका सही जवाब होगा। तो कितना हासिल हुआ इस हिसाब से हमारा जो जवाब आया था वो कितना आया था, दो बजकर पैंतीस मिनट जो है इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर छः है यहाँ पर कि आईने में देखी गई घड़ी में ग्यारह बजे बजकर चालीस मिनट का वक्त दिखाई देता है, तो घड़ी का असल वक्त क्या होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर छः, अब यहाँ पर सेम उसी तरह का सवाल है। ये क्या करना है आपको कि ग्यारह बजकर चालीस मिनट का वक्त यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ओके। तो इसमें से आपको क्या करना है, सेम उसी तरीके से तेईस बजकर साठ मिनट में से हमको क्या करना है, ग्यारह बजकर चालीस मिनट यहाँ पर तफरीक करने हैं। तो देखिए साठ में से चालीस अगर जाता है तो कितना हासिल होता है, साठ में से चालीस गया तो कितना मिला, बीस, ओके। और तेईस में से अगर हम ग्यारह निकालते हैं तो कितना हासिल होता है, बारह, यानी इसका जवाब डायरेक्टली आ रहा है हमारा बारह बजकर बीस मिनट। तो आपको सिर्फ इसी तरह से करना है, तेईस बजकर साठ मिनट में से जो भी हाँ वक्त दिया जाएगा उसको तफरीक करना है, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन है। एक घड़ी एक घड़ी जिसमें तीन, छः, नौ और बारह की जगह सिर्फ नुक्ते हैं, एक आईने के सामने ऊपरी सिरा नीचे करके रखा गया है। एक आदमी ने आईने में वक्त चार चालीस पढ़ा तो असल वक्त क्या होगा। देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, तो देखिए इसको असल वक्त मालूम करना है हमें, तो किस तरह से करेंगे। देखिए यहाँ पर जैसे ये घड़ी है, यहाँ पर इस घड़ी के अंदर सिर्फ नुक्ते दे दिए गए हैं, चार नुक्ते इस तरह से दे दिए गए हैं और घड़ी का जो ऊपरी सिरा है उसको नीचे रखा गया, यानी यहाँ पर बारह है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर नौ है और यहाँ पर कितना है, छः है। तो जब घड़ी का जो सिरा है वो ऊपर नीचे कर दिया जाएगा, यानी इस तरह से उसको अगर घुमा दिया जाएगा तो यहाँ पर बारह आ जाएगा, यहाँ पर छः आ जाएगा, यहाँ पर नौ आ जाएगा और यहाँ पर तीन आ जाएगा। लेकिन सिर्फ घड़ी में क्या दिए गए हैं, नुक्ते दिए गए हैं। तो एक आदमी जब आईने में ऐसी घड़ी को देखता है जिसमें सिर्फ नुक्ते हैं और उस घड़ी का ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर रखा गया, तो ऐसी सूरत में उसको कितना वक्त दिखाई देता है, चार बजकर चालीस मिनट। यानी यहाँ पर ये चार बजकर, यानी इधर साइड में हो जाएगा ये चार बजकर कितने मिनट दिखाई देते हैं उसको, चालीस मिनट। ओके, तो चालीस मिनट यानी यहाँ पर कुछ इस तरह से वो होगा। तो असल वक्त जो है इसका क्या होगा, ऐसी घड़ी का असल वक्त क्या होगा। तो देखिए इस तरह के जो सवालात है इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। पहला तरीका क्या है, जो रेगुलर तरीका है हमारा कि तेईस बजकर साठ मिनट में से हमको क्या करना है, जो वक्त है उसको तफरीक करना है। यानी यहाँ पर चार बजकर चालीस मिनट हम इसमें से तफरीक करेंगे तो कितना हासिल होगा, ये बीस, चार तेईस में से चार जाते हैं तो कितना मिलता है हमको, उन्नीस। अब उन्नीस बजकर बीस मिनट यानी कितना होता है, तो आपको पता है कि उन्नीस बजकर बीस मिनट का मतलब होता है सात बजकर बीस मिनट। लेकिन अभी क्या कंडीशन है, देखिए यहाँ पर कि घड़ी का ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर रखा गया और ये जो वक्त है ये हमें कैसा हासिल हुआ, सीधी घड़ी अगर रखी जाए तब। तो अब इस तरह की कंडीशन अगर उल्टी घड़ी है और आईने के सामने रखी गई है तो पहले तो हम जो रेगुलर मेथड है उस तरीके से वक्त मालूम कर लेंगे जो कि सात बजकर बीस मिनट है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें छः बजकर तीस मिनट को ऐड करेंगे। ओके, अब छः बजकर तीस मिनट ऐड करने के बाद कितना हासिल होता है, ये बीस और तीस हो जाते हैं पचास और ये हो जाता है तेरह। तो तेरह बजकर पचास मिनट हमको यहाँ पर वक्त हासिल हुआ। अब ये चौबीस घंटे की घड़ी के हिसाब से हासिल हुआ हमको तेरह बजकर पचास मिनट। अब इसको बारह घंटे की घड़ी में अगर कन्वर्ट करना है तो मुझे इसमें से क्या करना पड़ेगा, बारह माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आ जाएंगे ये पचास एज it is, बारह में से तेरह अगर जाता है तो कितना बचता है यहाँ पर, एक बचता है, यानी एक बजकर पचास मिनट जो है इसका सही जवाब होगा। अब इसके लिए दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि आपको अगर इस तरह से सवाल दे दिया जाए कि घड़ी जो है इसका ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर है और आईने के सामने घड़ी है और वक्त दे दिया जाए और असल वक्त पूछा जाए या असल वक्त दिया जाए और घड़ी में क्या वक्त दिखाई देगा ये पूछा जाए, तो दोनों सूरतों में फिर आप दूसरे तरीके से क्या कर सकते हैं, सत्रह बजकर नब्बे मिनट में से जो भी वक्त दिया जाएगा उसको आपको क्या करना है, माइनस करना है। अब नब्बे में से चालीस जाते हैं, कितने बचते हैं यहाँ पर, पचास बचते हैं। सत्रह में से चार अगर जाते हैं तो कितने बचते हैं, तेरह बजकर पचास मिनट। तो तेरह यानी बारह, बारह के बाद एक ही नंबर हम आगे बढ़े तेरह, तो तेरह यानी कितना हो जाएगा फिर एक हो जाएगा। तो एक बजकर पचास मिनट जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा।
आगे बढ़ने से पहले कि महा Tait के लिए अगर आपको अदर सब्जेक्ट के लिए गाइडेंस चाहिए, जैसे कि रीजनिंग के भी कुछ वीडियोस, मैथमेटिकल रीजनिंग के मैथमेटिकल रीजनिंग से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसके सॉल्यूशन, प्रीवियस ईयर जो Tait हुआ था 2017 में उसके जो सेट्स है उनके क्वेश्चन के सॉल्यूशन, पूरे के पूरे 200 हर सेट के क्वेश्चन, अगर ये सारी चीज़ें आपको उर्दू और इंग्लिश मीडियम के लिए देखनी है तो एक बार एफ एच टू क्लासेस पर विजिट करिए। और वीडियोज़ आपको अच्छी लगती हैं तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है कि एक घड़ी जिसमें तीन, छः, नौ और बारह की जगह सिर्फ नुक्ते हैं, एक आईने के सामने ऊपरी सिरा नीचे करके रखा गया है, एक आदमी ने आईने में आठ बजकर पचास मिनट वक्त देखा तो असल वक्त क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर भी सेम सूरत हाल है, यहाँ पर भी क्या किया गया है कि जो घड़ी है उसमें सिर्फ नुक्ते दे दिए गए हैं, यानी इस तरह से सिर्फ चार नुक्ते दे दिए गए हैं। और क्या कहा गया है कि इस घड़ी का जो ऊपरी सिरा है वो नीचे रखा गया है, यानी यहाँ पर बारह आता है, यहाँ तीन आता है, यहाँ छः आता है और यहाँ नौ आता है। लेकिन अब घड़ी का ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर रखा गया, तो यानी यहाँ पर छः हो जाएगा, यहाँ बारह हो जाएगा, यहाँ नौ हो जाएगा, यहाँ तीन हो जाएगा। लेकिन नंबर नहीं दिए गए हैं, सिर्फ घड़ी के अंदर चार नुक्ते दे दिए गए हैं। तो जब एक आदमी आईने में ऐसी घड़ी को देखता है जिसमें नंबर की जगह सिर्फ नुक्ते हैं और घड़ी को उल्टा करके रखा गया है, यानी ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर, तो उस आदमी को आठ बजकर पचास मिनट दिखाई देते हैं। अब आठ बजकर पचास मिनट यानी कैसे, यहाँ पर कुछ आठ होगा और पचास मिनट यानी यहाँ पर कुछ इस तरह से उसे दिखाई दे रहा है। तो अब इस हिसाब से असल वक्त क्या होगा, हमको क्या करना है ये मालूम करना है। तो देखिए इसके दो तरीके हमने देखे। पहला तरीका क्या है कि तेईस बजकर साठ मिनट में से हम जो दिया गया वक्त है उसको तफरीक करेंगे, यानी यहाँ पर हम तफरीक करेंगे आठ बजकर पचास मिनट। तो देखिए साठ में से पचास जाते कितने बजेंगे, यहाँ पर दस बज गए। अब तेईस में से आठ अगर हम निकालते हैं तो कितने हासिल होते हैं हमको ये देखना है। तो तेईस में से आठ निकालते हैं तो हमको हासिल होते हैं पंद्रह। ओके, अब पंद्रह बजकर दस मिनट कितना वक्त हासिल हुआ हमें, पंद्रह बजकर जो दस मिनट वक्त हासिल हुआ ये चौबीस घंटे की घड़ी के हिसाब से हासिल हुआ। इसको हमको कन्वर्ट करना है बारह घंटे की घड़ी में। तो हम क्या करेंगे, पंद्रह में से क्या करेंगे, बारह को माइनस कर देंगे। ओके, तो पंद्रह में से बारह जब माइनस करती हूँ तो कितना हासिल होता है मुझे, तीन। तीन बजकर कितना हासिल हुआ ये दस मिनट। लेकिन ये कब, कौन सी सूरत में ये वक्त हासिल हुआ, जब घड़ी सीधी रखी गई थी लेकिन घड़ी को उल्टा कर दिया गया। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, जो तीन बजकर दस मिनट वक्त हासिल हुआ उसमें छः बजकर तीस मिनट हमको ऐड करना है। ओके, तो तीन बजकर दस मिनट के अंदर हमको कितना ऐड करना है, छः बजकर तीस मिनट। तो ये कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, और तीन और छः कितना हो जाएगा, नौ, यानी नौ बजकर चालीस मिनट। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ये एक तरीका हो गया। दूसरा जो तरीका है वो क्या करना है आपको, देखिए जो भी वक्त दिया जाएगा उसको आपको क्या करना है, सत्रह बजकर नब्बे मिनट में से आपको सिर्फ क्या करना है, उसको माइनस कर देना है। अब सत्रह बजकर नब्बे मिनट में से हम कितना माइनस करेंगे, आठ बजकर पचास मिनट को हम क्या करेंगे यहाँ पर माइनस करेंगे। तो देखिए नब्बे में से पचास अगर जाते हैं तो कितना बचेगा, चालीस। उसी तरह से सत्रह में से आठ अगर जाते हैं तो कितना बचेगा, सत्रह में से आठ अगर जाते हैं तो कितना बचता है यहाँ पर, नौ। तो नौ बजकर चालीस मिनट जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। तो ये जो दूसरा वाला तरीका ये बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको याद रखना है कि अगर जो घड़ी है वो आईने के सामने अगर रखी गई, सीधी रखी गई और आईने के सामने अगर उसका वक्त दिया गया और असल वक्त मालूम करने को कहा जाए तो आपको तेईस बजकर साठ मिनट में से तफरीक करना है। लेकिन अगर कंडीशन ऐसी रखी जाए कि घड़ी का ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर है तो ऐसी सूरत में आपको सत्रह बजकर नब्बे मिनट में से क्या करना है, उसको तफरीक करना है। ओके, और जो भी हासिल जवाब होगा वही हमारा मेन जवाब होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, क्वेश्चन नंबर नाइन भी सेम उसी तरह से है। क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए कि एक घड़ी जिसमें तीन, छः, नौ और बारह की जगह सिर्फ नुक्ते हैं, एक आईने के सामने ऊपरी सिरा नीचे करके रखा गया है, उसके आईने में अक्स चार बजकर पंद्रह मिनट का वक्त दर्ज ज़ैल में से कौन सा होगा। यानी सेम है कि वैसी ही एक घड़ी है जिसमें सिर्फ चार नुक्ते दे दिए गए हैं इस तरह से, और इसका ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर रखा गया, यानी बारह की जगह छः आ गया, यहाँ पर छः, छः की जगह बारह, तीन की जगह नौ और नौ की जगह तीन आ गया। अब इसमें जो आईने में अगर इसका वक्त देखते हैं तो क्या दिखाई देता है, चार बजकर पंद्रह मिनट। किस तरह से, यानी यहाँ पर ये चार बजकर इधर हो जाएंगे और चार बजकर कितने मिनट है, पंद्रह मिनट, यानी इस तरह से वक्त दिखाई दे रहा है। तो असल वक्त जो है वो क्या होगा, ये आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो देखिए ये जो सवाल है ये आपको होमवर्क में करना है, इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना है आपको। जो तरीका आपको दो तरीके बताए गए हैं दोनों तरीके से करके देखिए, जो भी आपको आसान लगता है तो जवाब आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इसका जवाब क्या आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन जो है, क्या है क्वेश्चन नंबर टेन कि अगर एक घड़ी में पाँच बजकर पैंतालीस मिनट का वक्त है तो सामने रख के आईने में क्या वक्त होगा। अब यहाँ पर ऊपर ऊपरी सिरा नीचे और निचला सिरा ऊपर इस तरह की कोई भी कंडीशन नहीं दी गई है। सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, तेईस बजकर साठ मिनट में से जो दिया गया वक्त है उसको सिर्फ क्या करना है, तफरीक करना है। तो ये सवाल जो है ये भी आपका होमवर्क में है। सवाल नंबर नाइन और जो टेन है दोनों भी होमवर्क में आपके, दोनों का जवाब आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपका क्या जवाब आता है। जो ऑप्शन दिए गए हैं इसके जो ऑप्शन है क्या है, देखिए ऑप्शन नंबर ए है दो बजकर पंद्रह मिनट, ऑप्शन नंबर बी है आठ बजकर पचास मिनट, ऑप्शन नंबर सी है नौ बजकर चालीस मिनट और ऑप्शन नंबर डी है नौ बजकर पैंतालीस मिनट। और जो लास्ट क्वेश्चन है इसके क्या है देखिए, पाँच बजकर पंद्रह मिनट, छः बजकर पंद्रह मिनट, आठ बजकर पंद्रह मिनट या तीन बजकर पंद्रह मिनट। तो इनमें से इसका क्या सही जवाब होगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज के लिए इतना ही। आज हम लोगों ने जो मिरर इमेज थे घड़ी से रिलेटेड उसके सवाल देखे। कल की वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम लोग वाटर इमेज या फिर घड़ी से रिलेटेड और जो जितने भी टाइप के सवालात आते हैं उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ कि जो भी बातें आपको बताई गई हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर कोई सोल्यूशन है, कोई सजेशन है या किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।